12 दिसंबर 2020 का राशिर्फल गर्ष 17 बज़कर 30 मिनट और 11 सेकंद तत वनेच 27 बज़कर 55 मिनट 09 सेकंद तत आज का पक्ष, क्रिशन, आज का योग, अतिगंड 12 बजकर 5 मिनट और 21 सेकंड तक, आज का वार, शनिवार, आज का सूरियोदे सूरियास्त और चंद्रोदे चंद्रास्त का समय, आज का सूर्योदे 7 बज़कर 4 मिनट और 38 सेकंड तक, आज का सूर्यास्त 17 बज़कर 25 मिनट और 26 सेकंड तक, आज का चंदरोदे 39 बज़कर 18 मिनट 69 सेकंड तक, आज का चंदरास्त 15 बज़कर 31 मिनट और 0 सेकंड तक, आज की चंदर राशी तुला 22 बज़कर 41 मिनट 55 सेकंड तक आज का हिंदू मास एवं वर्ष शक समवत उन्नी सो बयालीस शारवरी विक्रम समवत दो हजार सत्थर काली समवत पांच हजार एक सो बाईस आज का दिन काल दस बजकर बीस मिनट और सेंतालीस सेकंड तक मास अमान्त कार्तिक, मास पूर्निमान्त मार्गशीर्ष आज का शुब समय ग्यारा बजकर चोवन मिनट और इक्कीस सेकंड से बारा बजकर पैंतीस मिनट और चवालीस सेकंड तक अशुब समय अशुब मुहूत दुष्ट मुहूत साथ बजकर चार मिनट और अरतीस सेकंड से साथ बजकर चियालीस मिनट और दो सेकंड तक कुलिक कालवेला अर्ध्ध्याम तेरा बजकर सत्रा मिनट और साथ सेकंड से तेरा बजकर अठावन मिनट और तीस सेकंड तक यमगंद चोदा बजकर उन्तालिस मिनट और चोवन सेकंड से पंद्रा बजकर इक्कीस मिनट और सत्रा सेकंड तक यमगंद 13.32 मिनट और 38 से 14.50 मिनट और 14 सेकंड तक गुलिक काल 7.4 मिनट और 38 से 8.22 मिनट और 15 सेकंड तक आज 12 दिसंबर 2020 को है शनी प्रदोश व्रत हर महीने की शुकल और खृष्न पक्ष में प्रदोश व्रत आता है ये व्रत भगवान शिव को समर्पित है पुराणों के अनुसार इस व्रत को करने से लंबी आयू का वर्दान प्राप्थ होता है प्रदोश व्रत जब शनिवार के दिन पढ़ता है उसे शनी प्रदोश व्रत कहते हैं शनी प्रदोश का व्रत करने वालों को भगवान शिव के साथ साथ शनी की भी कृपा भी प्राप्त होती है इस साल का आखिरी शनी प्रदोश व्रत 12 दिसंबर को है शनी प्रदोश व्रत की पूजा विधी शनी प्रदोश व्रत में शाम का समय शिव पूजन के लिए अच्छा माना जाता है इस दिन सभी शिव मंदिरों में शाम के समय प्रदोश मंत्र के जाप किये जाते हैं शनी प्रदोश के दिन सूरे उदे होने से पहले उठें और स्नान करके साफ कपरे पहने गंगा जल से पूजा स्थल को शुद्ध कर लें बेलपत्र, अक्षत, दीप, धूप, गंगाजर आदी से भगवान शिव की पूजा करें ओम नमा शिवाय मंत्र का जाप करें और शिव को जर चड़ाएं शनी की आराधना के लिए सर्सों के तेल का दिया पीपल के पेड के नीचे जलाए एक दिया शनी देव के मंदिर में जलाएं व्रत का उद्यापन त्रियोची तिथी पर ही करें शनी प्रदोश व्रत का महत्व शनी प्रदोश व्रत को किंदू धर्म में बहुत शुभ माना जाता है शनी प्रदोश का व्रत करने वालों को धोले शंकर के साथ शनी देव का भी आशीरवाद मिलता है माननेता है कि ये व्रत रखने वाले जातकों के सारे कश्ट दूर हो जाते हैं और मृत्ती के बाद उन्हें मोक्ष की प्राप्ती होती है पुराणों के अनुसार प्रदोश के समय भगवान शिफ कैलाश परवत पर निर्थे करते हैं इसी वजह से लोग शिफ जी को प्रसंड करने के लिए इस दिन प्रदोश व्रत रखते हैं शनी प्रदोश शुग मुहूरत मार्गशीष खृष्ण त्रियोध्शी दिसम्बर बारा प्राता प्रारभ 7 बज़कर 2 मिनट दिसम्बर 13 समाप्त प्राता 3 बज़कर 52 मिनट शनी प्रदोश की पूजा विधी इस दिन उशाकार मुहूरत में उठेन स्नान के बाद भगवान शिफ का ध्यान करें उनके मंत्रों का जब करें सुबह भगवान शिफ को बेलपत्र, गंगाजल, अक्षत, धूप, दीप अर्पित करें व्रत का संकल्प लें दिन भर व्रत रखें संध्या के समय जब सूरे अस्थ हो और रात्री का आगमन हो उस समय को प्रदोश काल कहते हैं प्रदोश काल में शिफ जी साक्षात शिवलिंग में प्रकट होते हैं इसलिए इस समय शिफ का स्मरन करके उनका पूजन किया जाए तो उत्तमफल मिलता है कदोश काल में भगवान शिव वमा पार्वती की पूजा करें संभव हो तो मंदिर जाएं शिवजी का पूजन करें और कथा कहें कसाद अर्पित करें अब सुने सभी बारह राशियों का राशिफल मेश राशि आज आपके जीवन में कुछ नए बदलाव हो सकते हैं आज कारोबार में कोई शुप समाचार मिल सकता है आज किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है आज जीवन साथी के साथ आप कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं आज प्रॉपर्टी संबंधित कोई अच्छा सोदा हो सकता है जिससे धन लाब होगा आज सेहत के मामले में दिन अच्छा रहेगा आज सामाजिक और सार्वजनिक शेत्र में आज आपको प्रसिधी मिलेगी आज आपको परिवार और विवाह में खुशी और संतुष्टी का अनुभव होगा आज आप रोमास की पराकाष्ठा का अनुभव करेंगे आज मौज मस्ती और मनोरंजन से लाब होगा जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध रखें आज आपका भाग्यांत छे होगा, शुभरंग सफेध होगा आज आप भगवान कृष्ण को चंदन का लेप लगाए लाबकारी होगा विशब राशी, आज आपकी रचनात मक्ता में निखार आएगा आज आप विरोधियों पर भारी पड़ेंगे कारे क्शेत्र में आज का दिन उतार्चढाव से भरा रहेगा आज वस्तुए संभाल कर रखें आज सामाजिक क्रतिष्ठा में कमी आ सकती है आज ओफिस में किसी से कहा सुनी या बहस हो सकती है आज दामपत्ते जीवन में उतार्चड़ाव के बावजूत प्रेम रहेगा आज संतान के प्रती जुकाव बढ़ेगा आज हम वानी और वेवहार पर सम्यम रखने की सलाह देते हैं आज किसी का मजाग बनाने से गल्प फहमी पैदा होगी आज मौच शौक और मनोरंजन के पीछे खर्च होगा अपनी सहत का ख्याल रखें आज दुरघटना से बचें मानसिक उनमाद कई समस्याएं पैदा कर सकता है तो वह नियंतरन में होना चाहिए आज आपका भाग्यांक चार होगा शुब रंग सिंदूरी होगा आज आप गाय को रोटी खिलाएं लाबकारी होगा मिथुन राशी आज आपके लिए दिन काफी बेहतरीन हो सकता है आज आपको कुछ अच्छे मौके मिलेंगे किसी तरह की नई प्लानिंग को लेकर बड़ा फैसला कर सकते है आज संतान पक्ष की ओर से खुश खबरी मिलेगी परिवार में सुखद माहौल रहेगा दफ्तर में कोई उल्जा मामला आज सुलच जाएगा आज साथी के साथ आपका समय अच्छा गुजरेगा आज हर जगह एक ही फाइदा है कि आज पारिवारिक सुख शांती बनी रहेगी आज पत्मी पर खर्च करेंगी आज अविवाहित लोगों के विवाह की संभावना है आज व्यापार और नौकरी में आय बढ़ेगी आज घर में शुब कारिक्रम आयोजित होंगे प्रियजनों का मिलना आनंद दायक रहेगा आज अच्छा भोजन और अच्छा वैवाहिक सुख प्राप्त होगा आज आज आपका भाग्यान्त एक होगा शुब रंग चमकीला होगा आज आप अपने मस्तत पर केसर का तिलक लगाए लाबकारी होगा करक राशी आज काम अधिक होने से आपका तनाव भी थोड़ा बढ़ सकता है धनार जन होगा व्यापारिक उन्नती होगी आज अनायास किसी समस्या का समाधान हो सकता है आज अपना व्यवहार सन्यमित रखकर काम करना जरूरी है आज बच्चों के साथ वक्त बिताने पर आप राहत महसूस करेंगे आज प्रॉपर्टी के लिए आपको कोई अच्छी डील मिल सकती है आज ऑफिस के काम में जल्दबाजी न करें आज शारीरिक वा मानसिक चुस्ती की कमी रहेगी आप सीने में दर्द या किसी अन्य विकार से असुविधा का अनुभव करेंगे आज परिवार में सदस्यों के साथ तीखी बहस होगी शहर में बदनामी का ख्याल रखना आज महिला वर्ग और पानी की वजह से कोई परेशानी होने की संभाव ना है आज धन खर्च होगा भोजन समय से नहीं मिलेगा आज अनिद्रा का शिकार होना पड़ सकता है आज आपका भाग्यांत छे होगा शुब रंग क्रीम कलर होगा आज आप तीर्थ में जाकर स्नान करें लाबकारी होगा सिंग राशी आज का दिन आपके लिए काफी मूलेवान रहेगा आज आपको प्रोफेशन फ्रंट पर बहुत अच्छे परिनाम मिलेंगे आज आपके काम की तारीफ होगी आज आपके क्रियेटिव आइडियास को काफी सराना मिल सकती है आज धनलाब के अफसर आएंगे आज जीवन साथी से संबंधों में मधूर्ता आएगी आज पूजी निवेश लाबकारी रहेगा आज संतान के प्रती चिंता बढ़ेगी आज आप तन और मन से स्वस्थ और ट्रफुलित रहेंगे आज पडोसियों और भाई बंधों के साथ संबंध सोहार्द पूर्ण रहेंगे निर्धारित कारे पूरे होंगे आज थोड़ा रुकना होगा आज सौभागे के अफसर सामने आएंगे आज प्रतिस परधियों पर विजय प्राप्त कर सकेंगे आज प्रियव्यक्ति की निकत्ता आपको प्रसन करेगी आज एक प्यार भरे रिष्टे की गहराई का पता चलेगा आज आर्थिक रूप से लाब होगा आज आपका भाग्यांक नो होगा, शुभरंग स्लेटी होगा आज आप श्री सूप्त का पाठ करे लाबकारी होगा कन्या राशी, आज आपके भाग्ये का सितारा चमकेगा आज आमदनी में बढ़ोतरी हो सकती है आज राजनीतिक एवं सामाजिक कारेों में सफलता की संभावना है आज व्यापार को बढ़ाने के मामले में आपकी महंत सफल रहेगी आज पारिवारिक जीवन में कुछ कला हो सकती है आज दामपत्ते जीवन के लिए दिन बहतर है आज प्रेम संबंधित मामलों में बाधाय आ सकती है आज दोहरी मानसिक वित्ती रहेगी आज नकारात्मक विचारों से बीमारियां बढ़ेंगी आज पारिवारिक सदस्यों के साथ गल्थ फहमी या विवाद होगा आज अनावशक खर्चे होंगे आज छात्रों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा आज प्रवास की संभावना है आज आयात निर्यात के वैवसाय में सफलता मिलेगी आज आपका भाग्यांक तीन होगा शुब रंग आसमानी होगा आज आप पंचगवे का पान करे लाबकारी होगा तुला राशी आज आपका दिन मिला जुला रहेगा आज बिल्डर्स को किसी नए प्रोजेक्ट से लाब हो सकता है आपकी आर्थिक स्थिती सामाने बनी रहेगी आज बिजनेस के सिलसिले में आपको यात्रा करनी पड़ सकती है आज वाणी पर मियंतरन रखें आज जल्दबाजी न करें बकाया वसूली होगी आज जीवनशैली में बदलाव करने और खानपान पर ध्यान देने की जरूरत है वर्तमान समय में आप वित्ती योजना को बहुत अच्छी तरह से पूरा करने में सक्षम होंगे आज आपकी कलात्मक और रचनात्मक शक्ती श्रेष्ठ रहेगी आज शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे आज मजबूत विचारों और आत्म विश्वास के साथ काम पूरा कर पाएंगे आज साजेदारों के साथ मेल मिलाप होगा आज शौक और मनोरंजन के पीछे खर्च होगा आज दामपत्ते जीवन में निकत्ता का अनुभव करेंगे आज आपका भाग्यांक तीन होगा शुब रंग सफेद होगा आज आप अपने शरीर पर मल्यागिरी चंदन का लेप लगाएं लाबकारी होगा विष्चिक राशी आज प्रेम के मामले में सफल रहेंगे आज कोटक चहरी के मामलों में विजय मिलेगी आज अधिकारी कामकाज में सहयोग करेंगे आज कोई नई योजना बनेगी आज कारे प्रणाली में सुधार होगा आज मीडिया से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है आज दामपत्ते जीवन के लिए खुशी भरा दिन रहेगा आपका जीवन साथ ही रोमांटिक मूड में होगा आज स्वास्थ थोड़ा कमजोर रह सकता है आपके प्रियजनों या विदेश में बसे दोस्तों से कोई अच्छी खबर मिलने की संभावना है आज आमोद प्रमोद की प्रवृत्तियों में धन खर्च होगा आज आप वैवाहिक जीवन में जीवन साथी के साथ निकत्ता के पल बिता पाएंगी आज अदार्ती मामलों में काम करना उचित रहेगा आज ओफिस में महिला वर्ग से लाब होने की संभावना है आज आपका भाग्याग पांच होगा, शुब रंग केसरिया होगा आज आप कार्तिके जी का पूजन करे लाबकारी होगा धनों राशी आपके रुके हुए कारे बनेंगे आज पारिवारिक समस्याओं का हल सूजबूच से करेंगे आज व्यापार लाब प्रद रहेगा आज आज सुखद यात्रा के योग बन रहे हैं सोच समझ कर वे करें बढ़ा हुआ मनोबर जरूरी कारेओं में सफलता दिलाएगा आज माता-पिता के सहियोग से कारोबार में बढ़ोत्री होगी आज आर्थिक हालात मजबूत रहेंगे आज का दिन आर्थिक सामाजिक और पारिवारिक ध्रिष्टी से लाब का दिन है पारिवारिक जीवन में आनंद बना रहेगा आज मित्रों और विशेश रूप से महिला मित्रों से लाब होगा आज आय के साधन बढ़ेंगे आज व्यापार बढ़ेगा और लाब होगा आज विवाह के योग बन रहे है आज मांगलिक कारे होंगे आज अच्छा भोजन मिलने की संभावना है आज आपका भाग्यांक छे होगा, शुब रंग हलका सफेध होगा आज गाय को रोटी खिलाएं लाबकारी होगा मकर राशी, आज आप काफी रोमांतिक मूड में होंगे आज विवाहित लोगों के जीवन में भी खुशी भरे पलाएंगे आज आमदनी में बढ़ोतरी होगी आज कारेट शेत्र को बदलने का विचार कर सकते हैं आज शत्रू पक्ष से सतर्क रहें आज आपके कारेओं की परिवार एवं समाज में प्रशंसा होगी आज संतान की मदद से आत्म विश्वास बढ़ेगा आज व्यापार में नए अनुबंधों से लाब होगा व्यवसाय के क्षेत्र में धन, मान और प्रतिष्ठा में वृद्धी होगी आज आपकी महंत नौकरी में भी रंग लाएगी आप घर, परिवार और बच्चों के मामले में खुशी और संतुष्टी की भावना का अनुभव करेंगे आज व्यावसाय कारेओं के संबंध में दोर बढ़ेगी आज नौकरी में पदोन्ती होगी आज आपको सरकारी कारेओं में सफलता मिलेगी और सरकार और मित्रों और संबंधों से लाब होगा आज आपका भाग्यांक साथ होगा, शुभरंग चाकलेटी होगा आज आप भगवान कार्ति के जी को दूद से सनान कराएं लाबकारी होगा कुम्भ राशी, आज आपको किस्मत का पूरा-पूरा साथ मिलेगा आज कारोबार में आपको धन लाब होगा आपकी क्रेटिविटी से लोग प्रभावित होंगे आज आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत रहेगी आज प्रॉपर्टी संबंधित कोई बातचीत आगे बढ़ेगी आज आपके रिष्टेदार आपका पूरा सहियोग करेंगे आज वैवाहिक जीवन वालों के लिए परिस्थितियां ज्यादा अनुकूर रहेंगी आज आप अस्वस्थ महसूस करेंगे लेकिन मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे आज काम करने के लिए उत्साह की कमी होगी आज दफ्तर में उच्च अधिकारियों से दूर रहें आज प्रतियोगियों के साथ बहस में त्रवेश करना उचित नहीं है आज सुख के पीछे विशेश खर्च होगा आज यात्रा का योग है विदेश प्रवास की संभावनाय पैदा होंगी और विदेश से समाचार प्राप्थ होंगे आज संतान की चिंता रहेगी आज आपका भाग्यांक चार होगा शुब रंग हलका आस्मानी होगा आज आप मयूर पक्षी के दर्शन करें लाबकारी होगा मीन राशी आज का दिन अच्छा रहेगा आज आत्म विश्वास से भरपूर रहेंगे आज किसी अधूरे काम में हाथ लगाने से वह जल्द पूरा होगा आज कारेकशेत्र में प्रगती का अफसर मिलेगा आज अपने जीवन में व्याप्त नकारात मकताव को दूर करें आज छात्रों के करियर में उल्हती के नए रास्ते खुल सकते हैं व्यापार में कोई नया अनुबन्ध हो सकता है आज पिता से संबंध सुधरेंगे आज आकस्मिक धन लाभ का योग है आज आपको व्यापारी वर्थ के पीछे रुका हुआ पैसा मिलेगा आज आपको शारीरिक और मानसिक रूप से अधिक महंत करनी होगी आज अनैतिक का मुक्ता आपको परेशानी में डाल सकती है आध्यात्मिक विचार और व्यवार आपको सड़क पर जाने से रोकेंगे आज आपका भाग्यांक दो होगा, शुब्रंग सफेध होगा आज आप अपने घर में मयूर पंक स्थापित करें लाबकारी होगा